दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। बिहार में 23 से 25 मई तक बदला रहेगा मौसम, 38 जिलों में तेज हवा के साथ बारिश की भी संभावना। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार में 22 मई तक मौसम शुष्क बना रहेगा। वहीं 23 मई को बिहार के 19 जिलों और 24 और 25 मई को पूरे राज्य में तेज हवा के साथ बारिश की संभावना है। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी कर दिया है। वहीं देखिए, पिछले चौबीस घंटे की बात करें तो औरंगाबाद सबसे गर्म रहा। यहाँ अधिकतम तापमान बयालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं पटना का चालीस दशमलव आठ डिग्री, गया का बयालीस दशमलव एक डिग्री, रोहतास का चालीस दशमलव चार डिग्री, शेखपुरा का इकचालीस दशमलव तीन डिग्री, जमुई का चालीस दशमलव तीन डिग्री, वैशाली का चालीस दशमलव तीन डिग्री, वहीं नवादा का इकचालीस दशमलव पाँच डिग्री और नालंदा का चालीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं मौसम विभाग के अनुसार राजधानी में अगले पाँच दिनों तक कोई विशेष बदलाव नहीं होगा। अधिकतम तापमान में मामूली बदलाव की संभावना है। वहीं पटना में शाम होते ही 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पूर्वा हवा चलेगी। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिलेगी। बिहार में मानसून तेरह तक पहुंचने के हैं आसार। बंगाल के खाड़ी के दक्षिण पूर्व हिस्से निकोबार द्वीप समूह और दक्षिण अंडमान सागर में मानसून सक्रिय हो गया है। मौसम विभाग ने कहा कि अगले तीन चार दिनों के भीतर मानसून के खाड़ी के बाकी हिस्सों में भी पहुंचने के अनुकूल स्थिति बनी हुई है। केरल में इस बार मानसून चार जून को दस्तक दे सकता है। वहीं मौसम विभाग केंद्र पटना के मुताबिक बिहार में इसके तेरह जून तक पहुंचने के आसार है। विभाग ने इस बार भी मानसून के दौरान सामान्य बारिश की भविष्यवाणी की है। हालांकि जुलाई के बाद मानसून पर अल नीनो का प्रभाव पड़ने की आशंका भी है। पटना यूनिवर्सिटी में चार वर्षीय स्नातक में एडमिशन के लिए आवेदन हुआ शुरू। पटना विश्वविद्यालय में चार वर्षीय स्नातक में नामांकन के लिए 20 मई यानी कल से पोर्टल दोबारा खोला गया है। राजभवन के निर्देश के बाद पोर्टल बीच में बंद कर दिया गया था। जिन छात्र छात्राओं ने पहले आवेदन किया था उन्हें एडिट कर चार वर्षीय कोर्स ऑप्शन चुनने का मौका दिया जाएगा। प्रोफेसर अनिल कुमार ने बताया कि बीए, बीएससी व बीकॉम में चार वर्षीय कोर्स लागू होगा। राजभवन द्वारा तय किया गया फीस स्ट्रक्चर ही लागू रहेगा। बीकॉम वोकेशनल में पुराना फीस स्ट्रक्चर रहेगा। वहीं तीन वर्षीय वोकेशनल कोर्स में अलग से आवेदन प्रक्रिया होगी। बारहवीं के अंकों के आधार पर ही मेरिट लिस्ट जारी कर नामांकन किया जाएगा। बता दें कि सभी यूनिवर्सिटी में अब एक समान फीस हो गई है। स्टूडेंट को नए सत्र 2023-24 में चार साल का ग्रेजुएशन पूरा करने के लिए फीस के तौर पर सोलह हज़ार दो सौ नब्बे रुपये देने होंगे। वहीं लैब फीस छः सौ रुपये, रजिस्ट्रेशन फीस छः सौ रुपये, परीक्षा फीस छः सौ रुपये देने होंगे। इसके अलावा UG certificate, UG diploma, UG degree, UG degree honours लेने के लिए छः सौ रुपये स्टूडेंट को देने होंगे। उदाहरण के लिए सेमेस्टर एक में बीए, बीएससी, बीकॉम की फीस बाईस सौ पचपन रुपये और परीक्षा फीस छः सौ रुपये देनी होगी। वहीं सेमेस्टर टू से आठ तक सेमेस्टर में बीए, बीएससी और बीकॉम की फीस दो हज़ार पाँच और छः सौ रुपये फीस देनी होगी।
बिहार में टीचर बनने के लिए शिक्षा विभाग ने जारी की योग्यता। बिहार में शिक्षक बनने की चाहत रखने वाले युवाओं के लिए काम की खबर है। राज्य सरकार ने नए शिक्षक नियमावली के तहत अध्यापक के पद पर नियुक्ति के लिए अनिवार्य अर्हता तय कर दी है। शिक्षा विभाग की तरफ से इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। इसके अनुसार प्राइमरी स्कूल से लेकर हाई स्कूल तक के टीचर की अर्हता निर्धारित की गई है। दरअसल शिक्षा विभाग के संयुक्त सचिव के अनुसार शिक्षक के पद पर नियुक्ति के लिए पूर्व में ही लागू अर्हता को नई नियमावली के तहत अधिसूचित किया गया है। इसमें कहा गया कि बीएड योग्यताधारी अभ्यर्थी ही पहले से पांचवीं कक्षा तक के शिक्षक बन सकेंगे, लेकिन उन्हें दो साल के अंदर छः माह का ब्रिज कोर्स करना अनिवार्य होगा। कक्षा नौ से दसवीं तक के शिक्षक के लिए संबंधित विषय में न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक या पीजी डिग्री और बीएड जरूरी होगा। वहीं शारीरिक शिक्षक के लिए कम से कम 50 प्रतिशत अंकों के साथ मान्यता प्राप्त संस्थान से शारीरिक शिक्षक में स्नातक की डिग्री अनिवार्य होगी। वहीं आपको बता दें कि शिक्षा विभाग की अधिसूचना के मुताबिक प्राथमिक विद्यालय में कक्षा एक से पाँच तक के शिक्षक पद के लिए न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ इंटर पास और प्रारंभिक शिक्षा के शास्त्र में दो वर्षीय डिप्लोमा जरूरी होगा। वहीं कक्षा छः से आठ तक के शिक्षक पद के लिए स्नातक व बीएड जरूरी होना है। सरकार की चेतावनी के बाद भी सड़क पर उतरे नियोजित शिक्षक, कहा बिना शर्त मिले राज्य कर्मी का दर्जा। बिहार में नए शिक्षक नियमावली का विरोध रुकने का नाम नहीं ले रहा है। पटना में नए शिक्षक नियमावली के खिलाफ पाँच हजार नियोजित शिक्षकों ने पद यात्रा निकाली। यह पद यात्रा पटना के गांधी मैदान से शुरू होकर डीएम कार्यालय तक पहुंची, जहां शिक्षकों ने आयुक्त कार्यालय में अपना ज्ञापन सौंपा। विरोध कर रहे शिक्षकों की मांग है कि 2023 नियमावली को बदलना होगा, समान काम का समान वेतन देना होगा। उनका कहना है कि हम लोग बीपीएससी परीक्षा देने को तैयार है, लेकिन 15 से 16 साल के हम लोग नौकरी कर रहे हैं, उसका क्या होगा? हम इतने साल काम करके फिर से परीक्षा क्यों दें? टीचरों का कहना है कि जो शिक्षक नियमावली 2023 आई है वह पहले से पढ़ा रहे शिक्षकों पर लागू नहीं होना चाहिए। आपको बता दें कि राज्य सरकार की तरफ से यह ऐलान किया गया है कि 2005 से अब तक जितने भी नियोजित शिक्षक हैं, अगर वे बीपीएससी परीक्षा पास कर भी जाते हैं तो उनकी गणना नए शिक्षक की तरह की जाएगी। अब तक जो सेवा नियोजित शिक्षक के रूप में की है उसे उनके सर्विस में नहीं जोड़ा जाएगा। शिक्षकों की मांग है कि सरकार नए शिक्षक नियुक्ति नियमावली वापस ले, साथ ही बिना किसी शर्त नियोजित शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दे। इसी मांग को लेकर पटना सहित अन्य शहर में शिक्षक सैकड़ों की संख्या में सड़क पर उतरे और सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। बिहार के लोगों को नक्शा पास कराने में नहीं होगी परेशानी, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला। बिहार के लोगों को अब नक्शा पास कराने की बाधा दूर हो गई है। इसको लेकर प्रदेश के वास्तुविदों और इंजीनियरों को पैनल तैयार कर दिया गया है। जहां शुक्रवार को नगर विकास विभाग ने पंजीकरण के बाद बिल्डरों, वास्तुविदों, नगर निवेशक और सिविल इंजीनियरों की सूची जारी कर दी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 303 वास्तुविद, 713 सिविल इंजीनियर, 226 स्ट्रक्चरल इंजीनियर, 35 वास्तुविद, एक सौ अंठावन पर्यवेक्षक, छह सौ अठहत्तर भवन निर्माता, छह ग्रुप एजेंसी का निबंधन किया गया है।
इसकी सूची विभाग की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। सभी नगर निकायों से कहा गया है कि सूची में शामिल वास्तुविदों और सिविल इंजीनियरों का सत्यापन कर ले। निकायों द्वारा काली सूची में जारी किए गए वास्तुविदों और इंजीनियरों के नाम हटा दिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते एक साल से ज़्यादा समय से नक्शा पास करने की प्रक्रिया बाधित थी। नियमावली के मुताबिक वास्तुविदों का पंजीकरण विभाग के स्तर से होने के बाद ही ऑनलाइन आवेदन शुरू होना था। वहीं आवेदन ज़्यादा लंबित थे, जिस वजह से विभाग ने मार्च में ऑफलाइन निपटारा का समय दिया था। अब भवन निर्माता ऑनलाइन आवेदन शुरू होने के इंतजार में है। बिहार के भवन निर्माण विभाग में एक हजार पदों पर होगी नियुक्ति। बिहार में सरकारी भवनों के रखरखाव के लिए इस साल करीब एक हजार मालियों की नियुक्ति की जाएगी। इनको वेतन के रूप में करीब पच्चीस हजार सात सौ बीस रुपये प्रति माह मिलेगा। इसको लेकर नियमावली बनाने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार नए सरकारी भवनों के निर्माण सहित पुराने भवन, सरकारी पार्कों और उद्यानों में मालों की कमी दिख रही है। ऐसे में भवन निर्माण विभाग ने राज्य के सभी महत्वपूर्ण पार्क और सरकारी उद्यान की देखभाल के लिए मालियों की नियुक्ति का निर्णय लिया है। फिलहाल स्थायी मालियों के नहीं होने की वजह से पार्कों के रखरखाव में परेशानी आ रही है। गुजरातियों को ठग कहने के मामले में तेजस्वी यादव को फिलहाल राहत, अब इस दिन होगी सुनवाई। गुजरातियों को ठग करने के मामले में बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से जुड़े मामले में शनिवार को अहमदाबाद मेट्रो कोर्ट में सुनवाई हुई। मानहानि केस के इस सुनवाई में तेजस्वी यादव को फिलहाल राहत मिली है, क्योंकि कोर्ट ने अगली सुनवाई की तारीख 12 जून तय की है। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव के खिलाफ मानहानि का यह केस अहमदाबाद में रहने वाले व्यापारी हरीश मेहता ने दाखिल किया है। उन्होंने कहा कि मीडिया के माध्यम से उन्हें यह जानकारी मिली थी कि तेजस्वी ने गुजराती को ठग कहा है। इससे गुजरातियों की भावनाओं को ठेस पहुंची है और इसको लेकर कोर्ट में कल सुनवाई हुई। शिकायतकर्ता हरीश मेहता ने इस मामले में तेजस्वी यादव के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। अब अगली सुनवाई में यह तय होगा कि तेजस्वी को समन किया जाएगा या नहीं। फिलहाल 12 जून तक तेजस्वी यादव को इस मामले में राहत मिली है। राज्य के 19 जिलों में होगी अल्ट्रासाउंड केंद्रों की जांच। राज्य के 19 जिलों में चल रहे अल्ट्रासाउंड सेंटरों की जांच होगी। मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में हुई बैठक के बाद इन जिलों में अल्ट्रासाउंड सेंटर की जांच करने का निर्णय लिया गया है। इन 19 जिलों में लिंग अनुपात कम है, ऐसे में अल्ट्रासाउंड सेंटर जांच के घेरे में है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 2019-20 के अनुसार राज्य के 19 जिलों में 1000 लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या 900 से भी कम है। इन जिलों में अररिया, अरवल, औरंगाबाद, भागलपुर, भोजपुर, बक्सर, दरभंगा, गया, कटिहार, लखीसराय, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, नवादा, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, समस्तीपुर, सारण, शेखपुरा और सुपौल है। माना जा रहा है कि इन जिलों में या तो अवैध रूप से अल्ट्रासाउंड चल रहे हैं या वैध अल्ट्रासाउंड सेंटरों में अवैध कार्यों को अंजाम दिया जा रहा है। लोगों को जन्म के पहले ही लड़का लड़की होने की जानकारी इन केंद्रों से मिल जा रही है। ऐसे में इन पर नकेल कसना जरूरी है।
बिहार में बीजेपी 30 जून तक चलाएगी महासंपर्क अभियान। भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री और बिहार प्रभारी विनोद तावड़े ने कहा कि केंद्र की नरेंद्र मोदी की सरकार के 9 वर्ष पूरा होने पर भाजपा 30 मई से 30 जून तक महाजनसंपर्क अभियान चलाएगी। इस अभियान के दौरान हम सभी आम जनों के बीच जाएंगे और मोदी सरकार के कार्यों को विस्तार से जन जन को बताएंगे। विकास के कामों से लोगों को कितना फायदा हुआ इसकी जानकारी भी एकत्रित करेंगे। शनिवार को राजधानी के रूपसपुर स्थित किसान पैलेस में सम्राट चौधरी की अध्यक्षता में हुई पहली प्रदेश कार्य समिति बैठक में श्री तावड़े ने यह दावा किया कि 2024 में विपक्ष पूरी तरह से साफ हो जाएगा। उन्होंने लोगों को आह्वान करते हुए कहा कि 30 मई से प्रारंभ होने वाले इस अभियान को सफल बनाने में पार्टी के कार्यकर्ता पूरी मुस्तैदी के साथ लग जाए। कार्यक्रम को बूथ स्तर पर सफल बनाया जाएगा। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव का ऐलान, पटना में होगा देश का सबसे खूबसूरत स्टेडियम। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने शुक्रवार को स्पोर्ट्स कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि राजधानी पटना में देश का सबसे खूबसूरत स्टेडियम होगा। साथ ही उन्होंने इंजरी सेंटर बनाने की भी बात कही है। तेजस्वी यादव ने यह भी कहा है कि यह अंत नहीं है बल्कि शुरुआत है, काफी लंबा रास्ता तय करना है। उप मुख्यमंत्री ने बताया कि बिहार में प्रतिभा की कमी नहीं है। तेजस्वी यादव ने कहा कि खिलाड़ियों को बेहतर माहौल मिले और इंफ्रास्ट्रक्चर मिले, इसके लिए रोड मैप बनाकर काम किया जा रहा है। इस रोड मैप को अब केवल जमीन पर उतारना है। उन्होंने घोषणा किया कि पटना के मोइन उल हक को देश के सबसे खूबसूरत स्टेडियम के रूप में विकसित किया जाएगा। तेजस्वी यादव ने कहा कि वो बिहार के स्वास्थ्य मंत्री होने के नाते ये घोषणा कर रहे हैं कि यहाँ के खिलाड़ियों के लिए एक स्पोर्ट्स इंजरी सेंटर का भी निर्माण होगा। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों को सरकार हर सुविधा देगी। बिहार पुलिस के जवानों और अधिकारियों को चेतावनी, ड्यूटी पर रील्स और वीडियो बनाया तो नौकरी जाएगी। बिहार पुलिस अपने जवानों और अधिकारियों के मोबाइल और सोशल मीडिया प्रेम से परेशान हो गई है। ड्यूटी पर तैनात पुलिसकर्मी मोबाइल में ही लगे रहे हैं और दूसरी ओर कांड हो जाता है। लिहाजा पुलिस मुख्यालय ने अपने जवानों से लेकर अधिकारियों को चेतावनी दी है, ड्यूटी के दौरान मोबाइल का उपयोग नहीं करे, विशेष परिस्थितियों में ही मोबाइल का उपयोग किया जा सकता है। पुलिस मुख्यालय ने वैसे पुलिसकर्मियों को कड़ी चेतावनी दी है जो रील्स और वीडियो बनाकर अपनी ड्यूटी, हथियार से लेकर वर्दी तक की जानकारी सोशल मीडिया पर डाल रहे हैं। अगर ऐसा किया गया तो कड़ी कार्रवाई होगी। भीषण गर्मी को लेकर छुट्टी का ऐलान, एक जून से सभी सरकारी स्कूल बंद। बिहार में पड़ रही भीषण गर्मी को देखते हुए शिक्षा विभाग ने बड़ा निर्णय लिया है। राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में गर्मी की छुट्टी की घोषणा कर दी गई है। एक जून से सभी विद्यालय बंद रहेंगे। बच्चों की छुट्टी तीस जून तक रहेगी। बढ़ती गर्मी तापमान को देखते हुए छोटे बच्चों की सुरक्षा के लिए सरकार ने एक और महत्वपूर्ण कदम उठाया है। एक टोल फ्री नंबर भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि बच्चों के स्वास्थ्य ठीक रखने के लिए सरकार की ओर से एक टोल फ्री नंबर भी जारी कर दिया गया है। यह नंबर है वन जीरो फोर वन। कहा गया है कि अगर किसी बच्चे की तबीयत खराब होती है तो इस टोल फ्री नंबर पर फोन करके आवश्यक जानकारी ली जा सकती है और दिए गए सुझाव के अनुसार बच्चों की देखभाल करनी है, लेकिन ज़्यादा तबीयत खराब होने की स्थिति में बच्चे को तुरंत अस्पताल ले जाना है।
बिहार में अब चालान कटने के 90 दिनों में नहीं भरा जुर्माना तो गाड़ी होगी ब्लैक लिस्टेड। बिहार में ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने पर कटने वाले चालान को यदि 90 दिनों के भीतर पैसा नहीं जमा कराया तो संबंधित गाड़ी को ब्लैक लिस्टेड कर दिया जाएगा। इसके बाद संबंधित गाड़ी का फिटनेस, प्रदूषण, ऑनरशिप ट्रांसफर आदि वाहन मालिक नहीं कर पाएंगे। परिवहन विभाग ने यह आदेश जारी किया है। जल्द ही Bihar Sharif smart city, Muzaffarpur smart city व भागलपुर स्मार्ट सिटी में भी कमांड एवं कंट्रोल सेंटर के माध्यम से ई चालान शुरू करने की योजना है। स्मार्ट सिटी के तहत पटना में तीस ए एन पी आर कैमरा लगाए गए हैं, जिनसे ई चालान कटने लगा है। जल्द ही परिवहन विभाग इस दायरे को पाँच गुना तक बढ़ाएगा। विभाग के मुताबिक इस माह तक उनतीस स्पॉट व 150 कैमरा लगाने की प्रक्रिया शुरू होगी।